मसकार दोस्तों जितिन टेक्नोलाजिया में आपका बहुत-बहुत सागत है दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने Android फोन को कैसे Apple के iOS 11 थीम को चेंज कर सकते हैं बहुत ही बढ़िया तरीके से तो सबसे पहले Play Store पे चलते हैं यहां आपको iLauncher X OS 11 थीम डाउलोड करनी होगी यह कापी अच्छा एफ है तो यहां से मैं open कर लेता हूं यहां पर मुझसे सारी permissions को allow करने को कह रहा है तो मैं allow कर देता हूं तो यहां पर तीन बार allow कर देंगे इसको और यहां पर options एक मिल आए home की settings तो मैं इसको ok कर देता और यहां पर मैं use launcher 3 as app जो default launcher है और एक launcher जो नीचे पड़ा हुआ है iLauncher X तो यहां पर मैं इसको set कर लेता हूं और यहां पर देख सकते हैं मेरा जो launcher है यह set हो गया है और यहां पर देख सकते हैं कितना smooth launcher है आप जितना भी कहीं भी आप इसको scroll करेंगे यह swipe करेंगे तो आपको एक अच्छा feedback मिलेगा और काफी एक amazing launcher है तो यहां पर 3G touch भी दिया गया है और यहां पर देख सकते हैं कि आप कोई भी app खोलेंगे तो आपको काफी smooth तरीके से app open होगा जैसा कि मैं आपको chrome browser open करके दिखा रहा हूं आप इस तरह खोलेंगे तो आपको एक अच्छा feedback मिलेगा आप जिस तरह आप देखना चाहते हैं तो इस तरह आप जो है अच्छा feedback इस app में आपको मिल जाएगा आप कोई भी app खोलते हैं open करते हैं तो आपको एक बहुत ही smooth तरीके से feedback मिलेगा जैसा कि मैं इसको खोल लेता हूं इस app को तो आप देख सकते हैं और चाहे त तो हम अपनी phone की settings खोलना चाहे है उसको भी खोल सकते हैं आप ऐसे करेंगे बिल्कुल setting जो है आपकी खुल जाएगी और यहां पर देख सकते हैं इस तरीके से settings काफी smooth तरीके से खुल सकती है और यहां पर हम एक options को आपको दिखाएंगे कि आपको काफी सारे इस app की settings पर मिल जाएंगे यहां पर settings पर जाते हैं यहां पर preference में तो यहां पर हम क्लिक करते हैं यह launcher की settings है तो यहां आप देख सकते हैं app message notification hint on 3G je transportation mt touch अगराप इसको off करना चाहिए आप भी कर सकते हैं आन कर सकते हैं तो मेरा यह में यहां पर अपना phone हीues select कर लेता हूं phone का जो अपसंस है यहां पर done कर देते हैं करया यो यहाइड हो गया हूं और ऐइक आ जाते हैं इस तरीके से आप कई सारे that इसमें हईड ही कर सकते हैं यहाप आपको wallpaper का options मिल जाएगा आप wallpaper भी select करना आता है चाहे तो आप select कर सकते हैं बहुत ही आसानी से आप कोई भी wallpaper यहां से select कर सकते हैं तो यहां पर back आते हैं back आने के बाद आपको effects का option मिल जाएगा effects में जाएगे तो आपको अभी मेरा default roof से set है तो यहां पर देख सकते है rotate का option है scale का option है बिंड़ेन seconds आपको मिल जाएगा और हागर यहां पर हम बाक्च आते हैं तो आपको आईकम रौ improving पेज तो आपका काफी इसमें पेज भी आप classe कर सकते हैं जैसा चार पांच चेर तो आप इसको चाहर भी सबसे इच्छी बात है कि इसमें if I employ 이거는ाइज़ भी दिया गया सितना बी मिडिल करने करना सकते है यहां पर लेखने के बाद यहां पर बैखने के बाद ABS आप लेख सकते हैं आफंस मील जाएंगे इतने ही सारे आफंस इस सेटिंग्स में आपको मिलेंगे तो उम्म्मिद करते हैं ये वीडियो आप को पसंद आया होगा दोस्तों वीडियो पसंद आता है तो लाइक एंड शेयर इस वीडियो को जरूर करना और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूले दोस्तों इसी के लिए दोस्तों बने